हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. Students, आज हम आपसे बात करने वाले हैं कि कैसे एक गवर्नमेंट कॉलेज से यदि आप B.Sc/Agriculture करते हैं तो आपको कैंपस सिलेक्शन मिलते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप यहां पर देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है, यहां पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट्स ये देखिए हम आ चुके हैं, ठीक है, IGKV में स्टूडेंट्स क्या आया, प्लेसमेंट नोटिस आया हुआ है। तो जी हाँ, कैंपस सिलेक्शन कैसे होते हैं एक गवर्नमेंट कॉलेज में, आइए देखते हैं। तो स्टूडेंट्स जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट्स ये देख सकते हैं आप IGKV में स्टूडेंट्स करियर गाइडेंस प्लेसमेंट यहाँ पर आया हुआ है। तो स्टूडेंट्स ये कल का एक नोटिफिकेशन है जिसकी लास्ट डेट स्टूडेंट्स 25 अगस्त है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स जिसकी लास्ट डेट है आपकी 25 जुलाई। जी हाँ स्टूडेंट्स, 25 जुलाई तक आप इस ईमेल आईडी पर अपना बायोडाटा सेंड कर सकते हैं, जो भी स्टूडेंट्स करना चाहें। तो स्टूडेंट्स इसमें क्या कहा जाता है, कैसे ये नोटिफिकेशन आता है और कौन से B.Sc/Agriculture वाले बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, में लिया जाएगा। Only IGKV candidate can apply, तो सिर्फ IGKV के बच्चे ही अप्लाई कर सकते हैं। तो एक गवर्नमेंट कॉलेज से यदि आप B.Sc/Agriculture करते हैं तो ही आपको एक प्लेसमेंट मिलता है, प्राइवेट जॉब तो आपको मिल ही जाती है। स्टूडेंट्स आप अच्छे ग्रेड से यदि पास हो रहे हैं, अच्छे परसेंटेज से यदि आप B.Sc/Agriculture में एमएससी में पास हो रहे हैं तो स्टूडेंट्स आपको आसानी से एक प्राइवेट जॉब बहुत ही अच्छी मिल जाती है गवर्नमेंट कॉलेज में कैंपस लगने से। और यदि हम बात करेंगे प्राइवेट कॉलेज में, तो जी हाँ स्टूडेंट्स, प्राइवेट कॉलेज में किसी भी प्रकार के कोई कैंपस नहीं आते हैं और नॉर्मली कैंपस आते भी हैं तो स्टूडेंट्स आप लोगों को कॉल सेंटर वगैरह हो गया या छोटी मोटी जॉब हो गई है, छः सात हज़ार की जॉब के लिए स्टूडेंट्स आपको, ठीक है, प्लेसमेंट लगते हैं, कभी लग गए तो। लेकिन स्टूडेंट्स जब हम एक गवर्नमेंट कॉलेज में और एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में यदि पढ़ते हैं तो स्टूडेंट्स वहां पर हर साल कैंपस आते हैं। जब हमारी फाइनल डिग्री कंप्लीट होने वाली रहती है उस समय हम यहाँ पर प्लेसमेंट ले सकते हैं और एक अच्छी प्राइवेट जॉब कर सकते हैं। और कभी भी कोई भी अच्छी प्राइवेट जॉब जो है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज में ही आती है। तो यदि आप B.Sc/Agriculture करना चाहते हैं, B.Sc/Agriculture का आपका सपना है या एमएससी करना चाहते हैं, तो कभी भी स्टूडेंट सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज से ही करें, क्योंकि प्राइवेट जॉब के चांसेस आपके बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी भी बहुत शानदार कर सकते हैं और आप एक एटमॉस्फेयर में अच्छे पढ़ते हैं और यदि आप फुल स्टडी करते हैं और यदि आप प्रैक्टिकल करते हैं, और जो सिर्फ पॉसिबल है आपके गवर्नमेंट कॉलेज में, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज में प्रैक्टिकल की सुविधाएं नहीं होती हैं, फीस भी ज़्यादा होती है और करियर अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज में आपको देखने को मिलती हैं और उनका ही, ठीक है, फ्यूचर थोड़ा सा ब्राइट होता है। ऐसा नहीं कि प्राइवेट कॉलेज वालों का नहीं होता है, लेकिन जो ICAR से एफिलेटेड कॉलेज होते हैं, ठीक है, उन्हीं से पढ़ना आपके लिए बेटर ऑप्शन होता है। तो इस तरीके से हर बार आपको प्लेसमेंट मिलते हैं। तो कुछ बच्चे बोल रहे थे कि सर बीएससी के बाद हम लोग क्या करेंगे, तो गवर्नमेंट कॉलेज में कैंपस सिलेक्शन होता है यदि आपका गवर्नमेंट कॉलेज बहुत अच्छा है तो। तो ये जानकारी थी स्टूडेंट्स कि किस तरीके से प्लेसमेंट होते हैं, ठीक है। इस तरीके से हर बार नोटिस आता है, आप जो भी कॉलेज में पढ़ेंगे उसकी ऑफिशियल आप वेबसाइट पर चले जाएंगे तो आपको प्लेसमेंट के नोटिस मिल जाते हैं।
ठीक है, हर साल प्लेसमेंट निकलते हैं, तीन चार कंपनियां आती हैं, कुछ कई बार जो है आठ दस कंपनियां भी आती हैं, किसी ना किसी अच्छी कंपनी में आपका सिलेक्शन हो जाता है। यदि आप उतने कैपेबल हैं, आप में उतनी क्षमता है, तो आप एक अच्छी प्राइवेट जॉब ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ने के बाद में। तो ये जानकारी थी गवर्नमेंट जॉब वर्सेस आपके प्राइवेट जॉब में। तो आप डिसाइड कर लीजिए आपको क्या करना है। और यदि आपको तैयारी करना है तो आप CGPAT, MPPAT, ICAR, ठीक है, CUET, ये आपके लिए स्टूडेंट्स एग्जाम हैं जिनसे आप एक गवर्नमेंट कॉलेज ले सकते हैं। आप ICAR एग्जाम से देश के सबसे बढ़िया, अपने राज्य के सबसे बढ़िया एग्रीकल्चर कॉलेज ले सकते हैं। अपने स्टेट लेवल के एग्जाम जैसे CGPAT हो गया, आपका MPPAT हो गया, इन एग्जामों से, या जेट का एग्जाम हो गया, CPAT हो गया आपका, या आप CUET देना चाह रहे हैं, तो इन एग्जामों से आप अपने स्टेट के भी बहुत अच्छे कॉलेज ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप ICAR से नहीं ले सकते, ICAR से भी अपने राज्य के आप सबसे बढ़िया कॉलेज ले सकते हैं। तो तैयारी कीजिए अपने एंट्रेंस एग्जाम की, ट्वेल्थ पास होकर आप एंट्रेंस एग्जाम दीजिए, ICAR दीजिए, MPPAT दीजिए, CGPAT दीजिए, CPAT दीजिए, जेट की तैयारी कीजिए आप लोग। और यदि आप कोचिंग करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन कोचिंग घर बैठे बैठे लगा सकते हैं। जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं कोचिंग करने के लिए मुझे जरूर कांटेक्ट कीजिएगा। एक दिन आप फ्री डेमो क्लासेस लगाकर भी देख सकते हैं। मिलेंगे फिर ऐसी अनअपडेट के साथ में, ऐसी एग्रीकल्चर संबंधित गवर्नमेंट जॉब के साथ में। तब तक के लिए bye bye, take care and all the best.